पहले चरण में डाले गए वोटों की EVM मशीनों को जयपुर के राजस्थान कॉलेज और कॉमर्स कॉलेज में रखा गया है। EVM की सुरक्षा के लिए पुलिस के जवान 24 घंटे तैनात हैं। वहीं कैमरों के जरिए स्ट्रांग रूम की निगरानी भी की जा रही है।
मतदान संपन्न होने के बाद हम इस वक्त खड़े हैं राजस्थान कॉलेज में और यहाँ पर इसी कॉलेज में जो EVM है उनको सुरक्षित रखा गया है। मैं आपको बताना चाहूँगा जिस तरीके से यहाँ पर आप पुलिस प्रशासन को देख सकते हैं, पूरी तरीके से मुस्तैद है। इसी के अंदर EVM रखी हुई हैं, जो यहीं से जो मतदान दल थे उनकी रवानगी हुई और उसके बाद में वापस यहीं पर आकर के सभी EVM रखी हुई हैं। मैं यहाँ पर एक बोर्ड लगा हुआ है वो दिखाना चाहूँगा। हालांकि ये जो बोर्ड लगा है ये मतदान दल रवानगी का है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर छः विधानसभाओं की जो EVM है वो रखी हुई हैं। बगरू, सांगानेर, किशनपोल, आदर्श नगर, चाकसू और मालवीय नगर, इन छह विधानसभाओं की जो ईवीएम्स हैं, जिनमें जो प्रत्याशी हैं उनकी जो जो किस्मत इसमें कैद है, ये 4 जून को यहाँ से खुलेगी और लोगों के भाग्य का फैसला होगा। इसी तरीके से बगल में कॉमर्स कॉलेज है, वहाँ पर भी कई विधानसभाओं की जो EVM है वहाँ पर रखी गई हैं। तो यानी कि जो आने वाले समय में यहीं पर EVM खुलेगी और यहीं पर मतगणना होगी और इसके बाद में जो प्रत्याशी उनके भाग्य का फैसला होगा। कैमरा पर्सन सुनील के साथ मोहम्मद अतीक, डीडी न्यूज़, जयपुर।